The one last thing that is very important to discuss with you is के यहाँ पे अगर हम Export के ऑप्शन में देखें तो हमारे पास एक Export एज़ की ऑप्शन है और एक हमारे पास सेव फॉर वेब की ऑप्शन है। सो इन दोनों में क्या डिफरेंस है, let's have a look on them. तो अगर मैं फ़ाइल में जाता हूँ और यहाँ से जाके मैं Export पे होवर करूँ अपने कर्सर को, तो मुझे यहाँ पे कुछ ऑप्शंस नज़र आती हैं, जिसमें से हमने Export एज़ की ऑप्शन को ट्राई किया था अपने डिफरेंट, अ, कोटेशंस को सेव करते हुए। अब हम सेव फॉर वेब की ऑप्शन को ट्राई करेंगे और देखते हैं कि दोनों में क्या डिफरेंस है। तो पहले मैं आपको Export एज़ करके दिखाता हूँ। इसको मैं Export एज़ कर रहा हूँ। हम लोग डेस्कटॉप पे जाते हैं, यूज़ आर्ट बोर्ड्स करते हैं, इसको यहाँ से JPEG करते हैं और give it a name as version one point version one point O, ठीक है। और यहाँ से हम रेंज सेलेक्ट करते हैं, that is 1, और इसको मैं Export कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे फ़ाइल को देखने से पहले, अ, अगर मैं अपने आर्ट बोर्ड का साइज़ देखूँ तो मैं अपने इस आर्ट बोर्ड की सिलेक्शन कर रहा हूँ और मैं इस आर्ट बोर्ड पे डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये मुझे बता रहा है कि जो आर्ट बोर्ड का साइज़ है that is 1000 points, uh, by 1000 points. तो हम जाके फ़ाइल की डायमेंशंस को देखते हैं। ये फ़ाइल हमने सेव की थी, इसकी मैं इन्फो गेट करता हूँ और यहाँ पे अगर हम इसकी डायमेंशंस को देखें that is 4167 by 4167। तो you will be surprised कि ये तो मेरे आर्ट बोर्ड का साइज़ ही नहीं था। मैंने तो आर्ट बोर्ड का साइज़ 1000 बाय 1000 क्रिएट किया था, तो इसने डायमेंशंस इस, इसकी इंक्रीज़ क्यों कर दी? इसके डायमेंशंस इसने इसलिए इंक्रीज़ कर दी क्योंकि जब आप अपनी फ़ाइल को सेव कर रहे थे तो यहाँ पे आपने क्वालिटी सेट करते हुए उसको रखा था मैक्सिमम, और यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको स्लाइडर के नीचे स्मॉलर फाइल और लार्जर फाइल मिलेगा। सो उसने क्वालिटी मैक्सिमम रखने के लिए आपकी फ़ाइल का जो डायमेंशन है उसको इंक्रीज़ कर दिया, जहाँ तक वो मैक्सिमम लेके जा सकता था, अ, उसने उसको वो सेट किया। और अगर आप resolution भी देखें तो इसने मैक्सिमम resolution 300 pixels पर इंच रखने के लिए आपकी फ़ाइल का साइज़ मैक्सिमम रखा, उसकी डायमेंशंस को मैक्सिमम रखा। सो अगर आप चाहते हैं कि आपने जिस आर्ट बोर्ड, अ, जो आर्ट बोर्ड का साइज़ रखा था आपको उसी में ही आपकी image चाहिए, उससे बड़ा, उसके, उस, उससे बड़ी डायमेंशंस नहीं होनी चाहिए, सो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, आप Export में जाएं और सेव फॉर वेब की ऑप्शन को चूज़ करें। तो मैं यहाँ पे इस आर्ट बोर्ड की सिलेक्शन कर लेता हूँ और इसके बाद मैं फ़ाइल सेव फॉर वेब करता हूँ।
तो यहाँ पे आपका वो image का साइज़ बता रहा है, उसकी डायमेंशंस बता रहा है, ठीक है जी। ये उसका एक प्रीव्यू है आपकी image का। So the preview is very good. इसके बाद मैं इसको सेव कर लेता हूँ डेस्कटॉप के ऊपर और इसका मैं नाम रख लेता हूँ वर्जन 2.0, ठीक है जी। और जाके देखते हैं कि इसने ये जो सेकंड image सेव की है इसकी क्या डायमेंशंस है। तो इस पर राइट क्लिक करते हैं, गेट इन्फो करते हैं और इसकी डायमेंशंस देखते हैं that are 1000 by 1000 points. So इस चीज़ का आप लोगों ने ख्याल रखना है कि जब आप Export एज़ कर रहे हैं और उसकी क्वालिटी मैक्सिमम रख रहे हैं तो वो उसकी डायमेंशंस लाजमन इंक्रीज़ करेगा उसकी क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए। लेकिन अगर आपको एग्जैक्टली वही डायमेंशंस चाहिए तो go for export and save for web. So उम्मीद है कि ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत यूज़फुल होगी। See you in the next lesson. Thank you so much.